Very good evening guys, Chandra Institute के यूट्यूब चैनल पे आरपी मिश्रा आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्त आज हम लेने जा रहे हैं, हमने बाल केंद्रित शिक्षा पहले ही ले ली है, तो आज हम लेने जा रहे हैं प्रगतिशील शिक्षा। दोस्तों यह महान कॉन्सेप्ट दिया महान जॉन डीवी ने, जो कि प्रयोजनवाद के भी जनक हैं। तो चलिए शुरू करते हैं प्रयोजनवाद से। देखिए दोस्त क्या होता है, महान जॉन डीवी ने कहा है अकबर बीरबल की शिक्षा नहीं चलेगी, यह कल्पना ये कविताएं इनसे लाइफ नहीं जीता। उन्होंने कहा कितना अजीब लगता है जब एक आदमी कुछ पढ़ता है और बाहर जाता है खाने के लिए मरता है। उन्होंने कहा शिक्षा हमेशा जीवन से जुड़ी होनी चाहिए। शिक्षा प्रयोजनवाद या सीधा बोलूँ प्रगतिशील, डिपेंड करता है आप कौन सा समझते हैं। अर्थात शिक्षा जीवन की मांग समाज की ज़रूरतों के अनुसार देना चाहिए। कहने का अर्थ है, अब आप खुद समझो, मैं आपको एक उदाहरण से, प्लीज़ ध्यान से उदाहरण सुनिएगा, मैं एक सेकंड में आपको बताता हूँ क्या है प्रगतिशील शिक्षा। आप सोचिए आज के ज़माने में क्या कोई भी आदमी पच्चीस पैसे के सिक्के कमाना चाहेगा? उत्तर है नहीं। क्या कोई भी आदमी वो पुराना टाइपराइटर लगाना चाहेगा जब आउट ऑफ फैशन हो गया, यूँ खटखट चलता था? क्योंकि आज ज़माना है कंप्यूटर टाइपिंग का, कोई भी पुरानी टाइप मशीन का टाइपिंग नहीं सीखेगा क्योंकि आज के डेट में उसकी ज़रूरत नहीं है। अब अगर आप समझ रहे हैं तो एग्जैक्ट यही बात किसने कही, जॉन डीवी ने। जॉन डीवी ने कहा कि बच्चा वही सीखेगा जो वक्त की मांग है, जो इंडस्ट्री की मांग है, जो रोजगार देने वालों की मांग है। इसलिए पहला देखिए, शिक्षा उपयोगिता पर दी जानी चाहिए। मतलब जिस चीज़ का समाज में मांग है, जो इंडस्ट्री मांग रही है, जो रोजगार देने वाला मांग रहा है, उसी अनुसार क्या होनी चाहिए शिक्षा। दूसरा, समाज की प्रगति को देखकर शिक्षा दे। मतलब ये देखिए समाज, उन्होंने कहा जीवन और शिक्षा अलग अलग नहीं है, बल्कि उन्होंने, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ उनका वो महान कोटेशन लिखा गया है, महान जॉन डीवी ने कहा स्कूल और शिक्षा अलग अलग नहीं है। उन्होंने कहा सॉरी स्कूल और समाज, उनकी महान पुस्तक स्कूल एंड सोसाइटी में जॉन डीवी ने कहा स्कूल और समाज एक ही है। इनफैक्ट स्कूल तो समाज का छोटा रूप है, इसलिए शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया है, समाज से जोड़ के दे। और आप देखिए सीधा सीधा लिखा है शिक्षा रोजगार उन्मुखी और जीवन की समस्याओं पर आधारित होनी चाहिए। मतलब कल्पनात्मक शिक्षा नहीं दी जानी चाहिए। बच्चे को ऐसा नहीं लगना चाहिए कि विद्यालय अलग है और इसके बाहर का लाइफ अलग है, इसलिए विद्यालय जीवन को जोड़ देना चाहिए। और क्या है, जीवन की समस्या, उन्होंने कहा जो जीवन की समस्याएं, रोजगार की प्रॉब्लम, गरीबी की समस्या, काम की समस्या, उन्होंने कहा जब इनसे बाद में जूझना है तो क्यों ना शुरू में ही जीवन की समस्याओं के बारे में शिक्षा दी जाए। और उन्होंने सीधा सीधा बोला, आपको जान के आश्चर्य होगा, बाल केंद्रित शिक्षा का ही एक पार्ट क्या है, प्रगतिशील शिक्षा, जिसको महान जॉन डीवी ने दिया। उन्होंने क्या कहा, प्रगतिशील शिक्षा के दो तत्व हैं, पहला रुचि और प्रयास। उन्होंने कहा विद्यार्थी, शिक्षक की योग्यता नहीं, शिक्षक की डिग्री नहीं, विद्यार्थी की रुचि को ध्यान में दिया जाए। अगर एक बार विद्यार्थी के पसंद, मतलब बाल केंद्रित ही जैसी बात हो रही है, अगर विद्यार्थी की रुचि का विषय मिल गया तो टीचर को प्रयास करने की जरूरत नहीं है, खुद विद्यार्थी ज्ञान के लिए क्या करेगा, प्रयास करेगा। और आप देख रहे हैं प्रगतिशील शिक्षा, उन्होंने कहा शिक्षा में कल्पनात्मक कार्य नहीं देने चाहिए। अकबर का जाओ घर पे बैठ के बायोग्राफी रटो, पानीपत का युद्ध कब हुआ, उन्होंने कहा ऐसी नहीं होनी चाहिए शिक्षा। वास्तविक जीवन से, ये देखिए क्या लिखा है, प्रगतिशील शिक्षा वास्तविक जीवन में दी गई वास्तविक कार्य वाली शिक्षा। जैसे बच्चे को मार्केट में रिसर्च, डायरेक्ट ओरिजिनल मार्केट में रिसर्च करने भेज दीजिए। बच्चे को डायरेक्ट बायोलॉजी पढ़ाने के लिए मत कहिए कि आप जाओ किताब से बायोलॉजी पढ़ो, उसको बोलो कि आप अपने गांव में जाओ, शहर में जाओ, इन फूलों को, इन पत्तियों को इकट्ठा करो। मतलब they are talking about practical education, व्यावहारिक शिक्षा। और उन्होंने कहा है प्रगतिशील शिक्षा समस्या केंद्रित है। ध्यान रखिए, अगर एक वर्ड में बोलूँ कि क्या है प्रगतिशील शिक्षा, तो जॉन डीवी ने कहा वास्तविक जीवन में समस्या समाधान। मतलब समस्या समाधान भी नहीं, गणित का नहीं, वास्तविक जीवन से जुड़ी समस्याओं का समाधान। और देखिए उन्होंने कहा प्रगतिशील शिक्षा जीवन, समाज एवं शिक्षा तीनों को क्या करता है, एक करता है। और उन्होंने कहा प्रगतिशील शिक्षा में देखिए आपको करके प्रोजेक्ट मेथड, आप क्या जानते हैं प्रोजेक्ट क्या है? आपको प्रोजेक्ट दिया गया है कि आप अपने आसपास के फूलों पौधों के बारे में जानकारी इकट्ठा करके स्कूल में लाइए। अब आप अच्छी तरह से जानते हो, अब यह किताब में तो मिलेगा नहीं, बच्चा खुद जाएगा, फूल पत्तियां इकट्ठा करेगा, अर्थात सक्रियशील शिक्षा अधिगम, वो खुद सक्रिय रहकर सीखेगा और खोज बुद्धि, खोज करके ज्ञान का, ये क्या है, यह कौन सा फूल है, इसका आंतरिक संरचना कैसा है, ये सब होंगे। और प्रयोग विधि, बच्चा खुद करके खुद प्रयोग करेगा एवं आप देख रहे हैं करके सीखने पे जोर देती है। तो गाइस सारी बात का सारांश क्या है, अगर हम लोग देखें, प्रगतिशील शिक्षा का उद्देश्य ये है कि बच्चे का स्कूल और बच्चे का जीवन अलग अलग नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा कि जीवन की चुनौतियों से हम नहीं भाग सकते, यह कहा जॉन डीवी ने। उन्होंने कहा तो हम शुरू से ही क्यों ना बच्चे को भावी जीवन के लिए तैयार करें, इसलिए उसको हम रोजगार मतलब व्यावसायिक शिक्षा दें, रोजगारोन्मुखी शिक्षा। जैसे कहने का अर्थ क्या है, आज आप इतिहास से एम ए करते हो, अगर आप टीचर नहीं बन पाते हो, मान लो भगवान करे आप बनो, पर बाई the way अगर आप नहीं बन पाते हो, आप अंबानी के यहाँ जॉब मांगने जाओगे, अंबानी थोड़ी पूछेगा अकबर कब मरा था, ये अंबानी आपको इस पे जॉब क्यों देगा? वो तो पूछेगा कि आपको कुछ चलाना आता है, क्या आप कंप्यूटर चलाते हो, क्या आपको ड्रिलिंग मशीन चलाना आता है? आपने बोला नहीं साहब हमको तो ऐसा कुछ नहीं आता, हमने तो इतिहास में गोल्ड मेडल जीता है। वो सीधा कहेगा दफा हो जाओ।
सुना, वो जीजा कहेगा आप दफा हो जाओगे, उसे टेक्निकल हैंड चाहिए। और टेक्निकल तकनीकी शिक्षा, व्यावसायिक शिक्षा और रोजगार देने वाली शिक्षा की बात कर रहे हैं कौन? महान जॉन डीवी। गाइज मैं इनसे बहुत प्रेरित हूँ। जॉन डीवी ने फिर से एक बार कहेंगे, जॉन डीवी ने कहा शिक्षण, यहाँ से आप समझो, इसीलिए उसने क्या कहा, महान जॉन डीवी ने कहा कि शिक्षण एक त्रिमुखी प्रक्रिया है। देखिए एडम्स ने क्या कहा, शिक्षण एक द्विमुखी प्रक्रिया है, पर हमारे जॉन डीवी साहब ने क्या कहा कि शिक्षण एक त्रिमुखी प्रक्रिया है, जहां छात्र है, शिक्षक है, सॉरी हम यहाँ पे इनको रखेंगे, और इन दोनों के बीच में जो इन दोनों को जोड़ती है और वह क्या है, पाठ्यक्रम। और पाठ्यक्रम कहाँ से आना चाहिए? समाज से, वास्तविक जीवन से। इसलिए एडम्स ने द्विमुखी प्रक्रिया बनाया था, छात्र और शिक्षक, पर जॉन डीवी ने इसको त्रिमुखी बना दिया, दोनों के लिए क्या, कनेक्शन के लिए, अंतःक्रिया के लिए क्या जोड़ दिया, पाठ्यक्रम। उन्होंने कहा ऐसे शिक्षक और शिक्षार्थी थोड़ी मिल जाएंगे, जब आपस में मिलेंगे, जो बातें करेंगे, जो चर्चाएं होगी, वही क्या कहलाएगा, पाठ्यक्रम कहलाएगा। तो भाई आप क्या देख रहे हो, वास्तविकतावादी। एक बार फिर से लेक्चर खत्म करने से पहले, प्रगतिशील शिक्षा का अर्थ है ऐसी शिक्षा देना जो समाज की ज़रूरतों, जीवन की चुनौतियों से लड़ने, रोजगार प्राप्त करने, तकनीक सीखने पर जोर देती हो। तो बस गाइस आज के लेक्चर के लिए इतना ही। प्लीज़ बताइए कैसा लगा, फिर हम आगे बात करेंगे। Thank you.